Android डिवाइसेस से Hacking नहीं होती, ऐसा किसने कहा? मैं लेकर आया हूँ Top 10 hacking apps जिनका यूज़ करके आप Android डिवाइसेस में Ethical Hacking परफॉर्म कर सकते हैं। तो hello guys, welcome back to WsCube Tech channel, this is Ankur Joshi signing in. तो गाइस आज आप देखेंगे कि टॉप Ethical Hacking के ऐप्स कौन से हैं Android डिवाइसेस में। तो गाइस हमारी लिस्ट में सबसे पहला जो ऐप आता है उसका नाम है एमस्पाई। एमस्पाई के बारे में अगर आप नहीं जानते तो मैं आपको बता देता हूँ, एमस्पाई एक कंप्लीट स्पाइंग एप्लीकेशन है। ये सारे फीचर्स, मतलब इसमें कई सारे फीचर्स हैं लाइक व्हाट्सएप, एसएमएस ट्रैकिंग, जीपीएस ट्रैकिंग, बाकी जो ऐप्स हैं बाकी सारे मोबाइल डिवाइसेस के अंदर लाइक व्हाट्सएप, स्नैपचैट, फेसबुक या और भी बाकी जो मैसेजिंग ऐप्स है या, या कोई ऑनलाइन शॉपिंग ऐप्स है या जो भी उसके डिवाइस में एप्लीकेशंस है उन सब की डेटा को एक्सेस करने की इंफॉर्मेशन ये देता है। बेसिकली ये कंप्लीट स्पाइंग टूल है। अगर आपने ये टूल किसी के डिवाइस में इंस्टॉल करा और उसको अपने डिवाइस में साइन इन करा तो उसके डिवाइस का कंप्लीट एक्सेस आपके पास होगा, कंप्लीट। आप इस, ये देखिए इसके फीचर्स आपको यहाँ शो हो रहे हैं और ये one of the best spying application है। बढ़ते हैं हमारी सेकंड एप्लीकेशन पे जिसका नाम है एंड्रोरैट। अब देखिए एंड्रोरैट नाम से ही आपको पता चल गया होगा कि ये Android के लिए एक रैट है, यानी रिमोट एक्सेस ट्रोजन। अब देखिए ये Android के लिए ट्रोजन क्रिएट करता है। अब देखिए work for Mac and Windows, अब ये मैक और विंडोज़ पे भी वर्क करता है। ये आपको जीपीएस और वाईफाई पासवर्ड, लोकेशन, ये तो इसके ये बेसिक फीचर्स यहाँ आपको शो हो रहे हैं। देखिए record video and click snap for the target devices, आप उसके टारगेट डिवाइस जो है जिसमें आपने अपना रिमोट एक्टिव एक्सेस ट्रोजन डाला है उस डिवाइस के आप स्नैप्स ले सकते हैं, उसकी वीडियोस रिकॉर्ड कर सकते हैं, यहाँ तक कि आप उसके डिवाइस को मॉनिटर कर सकते हैं और उस पर फाइल्स अपलोड कर सकते हैं। ये आपको एक कंप्लीट, देखिए जैसे इसका नाम है रिमोट एक्सेस ट्रोजन, ये आपको रिमोटली पूरा एक्सेस देता है आपके विक्टिम का। आप अपने विक्टिम के डिवाइस का कंप्लीट एक्सेस यहाँ ले सकते हैं। बढ़ते हैं हमारे लिस्ट की नेक्स्ट एप्लीकेशन पे जिसका नाम है जेंटी। अब देखिए जेड एन टी ये नाम है इस एप्लीकेशन का। बेसिकली ये एप्लीकेशन वाईफाई यानी नेटवर्क वाईफाई कह दीजिए या फिर नेटवर्क स्कैनिंग कह दीजिए, ये नेटवर्क स्कैनिंग के लिए यूज़ होता है। अब देखिए ये फुल नेटवर्क स्कैन कंडक्ट करता है, डिवाइस टारगेट डिवाइस की कंप्लीट डिटेल्स आपको लाके शो कर देता है और उसके वल्नरेबिलिटीज यानी देखिए चेक द वीक स्पॉट्स, उसके सारे वल्नरेबिलिटीज आपको शो कर देगा और उनके एक्सप्लॉइट्स भी शो कर देगा। लाइक अगर आप किसी वाईफाई को हैक करना चाहते हैं तो उस पर ये पहले उस वाईफाई को स्कैन करेगा, उसकी वल्नरेबिलिटीज निकालेगा, फिर उन वल्नरेबिलिटीज के एक्सप्लॉइट्स आपको बता देगा जिनके हेल्प से आप उस वाईफाई को एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। और ये सब होने के बाद ये आपको कंप्लीट उसकी एक एनालिटिक रिपोर्ट शो कर देगा, जैसे कि एनमैप शो करता था। एनमैप हमारे स्कैन कंप्लीट होने के बाद में एक कंप्लीट रिपोर्ट जनरेट करता था, एचटीएमएल रिपोर्ट, आपकी एक नेटवर्क रिपोर्ट जनरेट करके आपको दे देगा। तो बढ़ते हैं हमारे लिस्ट की नेक्स्ट एप्लीकेशन पे जिसका नाम है सी एस्प्लॉइट। देखिए सी एस्प्लॉइट जो है ये ये भी नेटवर्क स्कैनिंग का टूल है, बट मेन पर्पस इसका जो है वो आता है man in the middle attack में। मेनली इसको man in the middle attack के लिए ही यूज़ करते हैं क्योंकि ये काफ़ी अच्छा है उस अटैक में। देखिए ये भी नेटवर्क स्कैनिंग परफॉर्म करता है, टारगेट टारगेट के फिंगरप्रिंट निकाल देता है। आप देखिए फिंगरप्रिंट्स यानी उसके डिवाइस में जो भी एप्लीकेशन रन हो रहे हैं उनके कौन से वर्जन्स रन हो रहे हैं, उनके सॉफ्टवेयर कौन सा है, उस चीज़ को हम ओएस फिंगरप्रिंटिंग कहते हैं। तो वो आपको निकाल के दे देगा, ये एप्लीकेशन ओपन पोर्ट शो कर देगा जो कि एनमैप यानी एक नेटवर्क स्कैनर आपको प्रोवाइड करता है। सेम सी एस प्लॉइट वही वर्क करता है, बट इसमें एक प्लस पॉइंट ये है कि ये man in the middle attack perform करने के कैपेबल है। आप इससे man in the middle attack perform कर सकते हैं। और एक और फीचर जो कि इसमें बहुत अमेजिंग है कि integrated trace route and MSF, यानी इसमें ट्रेस रूट और एमएसएफ यानी मेटास्प्लॉइट फ्रेमवर्क जो है वो इसे इसके साथ इंटीग्रेटेड है, यानी इसी के अंदर आपको ये इसका फीचर मिल जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है जिसे आप यूज़ कर सकते हैं man in the middle attack के लिए, एक्सप्लॉयटेशन के लिए ट्रेस रूट आप परफॉर्म कर सकते हैं और नेटवर्क स्कैनिंग तो ये आपको एक्सेस देता ही है। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट एप्लीकेशन पे जिसका नाम है फेस स्निफ। देखिए फेस स्निफ, निफ नाम से ही आप समझ जाएंगे कि ये स्निफिंग टूल है। ये बेसिकली, अब देखिए यहाँ इसने पहले ही कह दिया कि ये रूटेड डिवाइस पे वर्क करता है। अब देखिए आपको स्निफिंग करनी है तो आपके पास रूट एक्सेस होना ज़रूरी है। अगर आपका डिवाइस रूट है तो आप फेस स्निफ एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हैं और इससे आप स्निफिंग परफॉर्म कर सकते हैं। यहाँ बेसिकली ये वाईफाई पासवर्ड तो स्निफ करता ही है, बट अगर आपके वाईफाई से कोई कनेक्टेड है या ऐसे वाईफाई से पब्लिक वाईफाई में आप कनेक्टेड हैं जहां उस वाईफाई से काफ़ी और लोग भी कनेक्टेड हैं, तो आप इस एप्लीकेशन का यूज़ करके उनके लॉगिन डिटेल्स, जिस जिस वेबसाइट पे वो लॉगिन कर रहे हैं उनकी लॉगिन डिटेल्स भी आप स्निफ कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा टूल है स्निफिंग करने के लिए। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट एप्लीकेशन की तरफ जिसका नाम है ड्रॉइड बॉक्स। अब देखिए ड्रॉइड बॉक्स जो है वो आपको बिल्कुल एम स्पाई की तरह यूज़र की कंप्लीट एक्सेस प्रोवाइड कर देता है, टारगेट की सारी डिटेल्स, यहाँ तक कि उसके ऐप्स के जो कोड्स हैं वो भी, फ़ोन कॉल्स, टेक्स्ट मैसेजेस, यहाँ तक कि हैक वाईफाई नेटवर्क ट्रैफिक। अब देखिए नेटवर्क ट्रैफिक तो ये वैसे ही स्निफिंग या नेटवर्क स्कैनिंग का पार्ट हो गया, तो ये ये भी प्रोवाइड करता है आपको, एक्सप्लॉइट्स भी प्रोवाइड करता है, इसके टारगेट डिवाइस पे एक्सेस, कंप्लीट एक्सेस, यहाँ तक कि आप उसके डिवाइस पे फ़ोन कॉल्स और टेक्स्ट मैसेजेस तक भी रीड कर सकते हैं। तो ड्रॉइड बॉक्स काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है। हाँ, ये एम स्पाई की तरह है। एम स्पाई में देखिए आपको सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है। ये ड्रॉइड बॉक्स जो है ये पहले तो फ्री था, बट अब इसका इन्होंने क्या एप्लीकेशन के प्राइसेस रखे हैं सब्सक्रिप्शन के, वो उसकी मुझे अभी नॉलेज नहीं है क्योंकि मेरे पास जो एप्लीकेशन है उसका फ्री वर्जन है। तो बढ़ते हैं अब इसके नेक्स्ट एप्लीकेशन की तरफ। नेक्स्ट आता है हमारे लिस्ट में हैकोड। अब हैकोड जो है ये आपको इन्फॉर्मेशन गैदरिंग में हेल्प करता है। ये कोई भी आपने जैसे इस पर सर्च करा, कोई भी इसमें आपने सर्चेस परफॉर्म करे। तो सबसे पहले ये उनके मेन जो पेजेस है like PHP admin pages, PHP config and SQL injections के, अब देखिए पीएचपी एडमिन और पीएचपी कॉन्फिग पेजेस तो ये आपको शो करेगा, यहाँ तक कि वो आपको वल्नरेबल पैरामीटर्स भी शो कर देगा जिसके हेल्प से आप एसक्यूएल इंजेक्शन परफॉर्म कर सकते हैं। या और बेसिक लुकअप इन्फॉर्मेशंस तो ये आपको प्रोवाइड करता ही है, जैसे कि डोमेन नेम्स, उनकी IPs, trace route, ping, DNS dig, ये सारे टूल्स ये प्रोवाइड करता है। और इसके ब्लॉग्स भी आपको ये शो करेगा जिस पे आपको इसके लेटेस्ट न्यूज़, सिक्योरिटी रिलेटेड जो लेटेस्ट न्यूज़ है वो आपको मिलती रहेगी। तो ये काफ़ी अच्छा टूल है अगर आप इससे इंफॉर्मेशन लेना चाहें, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन गैदरिंग तो करता ही है, किसी भी आप जिस पे आपके टारगेट पे इंफॉर्मेशन गैदरिंग तो ये करता है, लेकिन आपको भी इंफॉर्मेशन cybersecurity रिलेटेड ये प्रोवाइड करता रहता है। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट एप्लीकेशन पे जिसका नाम है काली लिनक्स नेट हंटर। अब, अब देखिए Hacking की बात हो और काली लिनक्स का नाम ना आए ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो काली लिनक्स ने एक Android एप्लीकेशन या फिर एक कंप्लीट Android फ्रेमवर्क बना रखा है जिसका नाम है net hunter. Kali Linux net hunter जो है ये एक Android एप्लीकेशन है। आप इसकी वेबसाइट, काली लिनक्स की वेबसाइट पर विजिट करके इसकी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। इसकी वेबसाइट पर कंप्लीट प्रोसेस दे रखा है कि कैसे आप काली लिनक्स नेट हंटर को डाउनलोड कर सकते हैं। ये आपको कंप्लीट जो यहाँ पे शो हो रहे हैं ये सब चीज़ें तो ये नॉर्मल है, ये आपको कंप्लीट जो काली लिनक्स आपको प्रोवाइड करता है वही चीज़ें प्रोवाइड करता है max to max Android devices के लिए। लाइक आपको यहाँ मेटास्प्लॉइट फ्रेमवर्क मिल जाएगा, एनमैप मिल जाएगा, और ये सब तो छोटे मोटे टूल्स है। बाकी सारे जो भी टूल्स हैं काली लिनक्स के अंदर वो सारे ये ये एप्लीकेशन प्रोवाइड करता है। और ये टूल आपके Android डिवाइसेस में अगर कनेक्टेड है तो आप इससे ब्रूट फोर्सिंग जो है वो काफ़ी अच्छे से कर सकते हैं। लाइक आपने अपने Android डिवाइस को किसी से कीबोर्ड से कनेक्ट कर दिया, किसी के लैपटॉप से कनेक्ट कर दिया, तो वो उसके तो ब्रूट फोर्स अटैक करके वो उसके पासवर्ड क्रैक कर सकता है। और अगर आप ऐसा नहीं चाहते, आप पासवर्ड ब्रूट फोर्स करने की बजाय पासवर्ड स्निफ करना चाहते हैं, तो आप अपने Android डिवाइस को उसके लैपटॉप से या पीसी से प्लग इन करे रहने दीजिए और, और अपने काली लिनक्स नेट हंटर में आप की लॉगर एक्टिवेट कर सकते हैं, जिससे आपके डिवाइस पे वो सारे कीज़ लॉग होगी जो भी कीज़ आपके विक्टिम ने, यानी जो पीसी या लैपटॉप है उसके यूज़र ने अपने डिवाइस पे टाइप करी होगी, यानी जो भी वो टाइप करेगा वो सब आपके Android डिवाइसेस में सेव होगा, पासवर्ड्स, डेटा, सारा डेटा, पासवर्ड्स। तो ये आप यूज़ कर सकते हैं काली लिनक्स नेट हंटर का। और काली लिनक्स नेट हंटर के अंदर आपको सारे टूल्स मिल जाएंगे, like network scanning, packet sniffing, brute force attack, password cracking, काफ़ी सारे टूल्स मिल जाएंगे। तो ये ऑल इन वन एक Hacking पैकेज एप्लीकेशन है। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट एप्लीकेशन पे। तो देखिए एनमैप को तो आप जानते ही हैं। एनमैप जो टूल है जो काली लिनक्स में यूज़ होता है, नेटवर्क स्कैनिंग के लिए हम यूज़ करते हैं। तो Android डिवाइसेस के अंदर उसका नाम कंप्लीट है, मतलब एन मैप का मतलब ही नेटवर्क मैपर होता है। तो यहाँ पे आप एप्लीकेशन जो है उसका नाम ही नेटवर्क मैपर है, तो नेटवर्क मैपर के नाम से आपको ये एप्लीकेशन मिल जाएगी जिसके पास कंप्लीट एन मैप की प्रिविलेजेस होंगे, यानी एन मैप जो जो टास्क परफॉर्म कर सकता है, नेटवर्क मैपर जो एप्लीकेशन है ये भी वही सेम टास्क परफॉर्म कर सकता है। अब देखिए यहाँ पे लिख रखा है front end of Nmap scanner. तो फ्रंट एंड का मतलब क्या है? फ्रंट एंड का मतलब ये थोड़ा जी you I version है उसका, मतलब आपको एन मैप तो आप कमांड लाइन यूज़ करते हैं, बट ये थोड़ा फ्रंट एंड है, यानी आपको डिजिटल इंटरफेस यानी ग्राफिकल इंटरफेस आपको शो होगा आपके सामने। और बेसिकली अगर ये एप्लीकेशन है तो आपको एक ग्राफिकल इंटरफेस तो ये शो करेगी ही। और देखिए यहाँ पे लिख रखा है इसने कि download and install use of Nmap scanner. तो नेटवर्क मैपर है तो एन मैप के स्कैन्स तो आपको प्रोवाइड करेगा ही, सारे जो भी प्रोसेसेस आपको एन मैप में देखने को मिलते हैं वो सारे ये टूल प्रोवाइड करेगा। ओपन पोर्ट, सर्विसेज, कॉन्फ़िगरेशंस और वल्नरेबिलिटीज़ आपको ये शो कर देगा। यहाँ तक कि अगर आप इस पर स्क्रिप्ट्स जो है रन करना चाहें अपने टारगेट पे किसी वल्नरेबल पोर्ट पे, तो ये वो भी आपको एक्सेस देता है, यानी आपको वो भी प्रिविलेज है कि आप वो सब कर सकते हैं इस एप्लीकेशन की हेल्प से। तो बढ़ते हैं हमारी नेक्स्ट एंड फाइनल एप्लीकेशन पे, जिसका नाम है ड्रॉइड शीप। अब देखिए ड्रॉइड शीप ये भी पहले तो बता दूं मैं कि ये रूट पे ही वर्क करता है, रूटेड डिवाइसेस पे ही वर्क करता है। ये बेसिकली ये भी एक स्निफिंग एप्लीकेशन है, इसकी मदद से आप स्निफिंग कर सकते हैं, अपने विक्टिम डिवाइस की एक्टिविटीज़ को आप मॉनिटर कर सकते हैं और सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटीज़ को तो आप चेक कर ही सकते हैं। और आप जब वाईफाई से कनेक्टेड हैं तो कौन से वीक लिंक्स है सिस्टम में विक्टिम के, वो आप फाइंड आउट कर सकते हैं। और इसमें आपको बाकी सारे फीचर्स तो ये मिल ही रहे हैं, like hacking wifi messengers, various social media messages. तो ये आपको एक स्निफिंग प्रोवाइड कर देगा जिससे आप अपने विक्टिम डिवाइसेस को स्निफ कर सकते हैं। अगर आप वाईफाई से कनेक्टेड है तो उनके वाईफाई से जो मैसेजेस जा रहे हैं उन सब मैसेजेस को आप स्निफ कर सकते हैं, वो आपके डिवाइस के थ्रू होकर जाएंगे। यानी जो भी कोई चैटिंग कर रहा है या कोई भी मैसेजिंग कर रहा है तो वो आपके डिवाइस में शो होगी, आपके डिवाइस में वो डेटा कैप्चर होगा। तो ये थे हमारे Top 10 Android के लिए हैकिंग एप्लीकेशंस। देखिए ये सारी एप्लीकेशन के बाद बहुत अच्छी अच्छी फीचर्स हैं, बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इनका गलत इस्तेमाल ना करें। इन सब का यूज़ आप cybersecurity के लिए ही यूज़ करें, क्योंकि हम चाहते हैं India cybersecurity field के अंदर टॉप पे जाए। तो इसके लिए हम सबको मिलकर बहुत मेहनत करनी होगी और अनएथिकल फील्ड में हमें जाना ही नहीं है। तो इसमें आशा करता हूँ आप सभी इनका यूज़ cybersecurity के लिए करेंगे, इनसे कोई इलीगल टास्क परफॉर्म नहीं करेंगे, किसी को हार्म नहीं पहुँचाएंगे। तो इसी के साथ आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। This is Ankur Joshi signing off.